नमस्कार, मैं हूँ निशा। ऊँची कूद या High Jump में फॉस्बरी फ्लॉप तकनीक सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह खिलाड़ी क्रॉस बार को पार करते समय अपने शरीर को इसके चारों ओर अर्धवृत्ताकार कर लेता है, जिससे उसके शरीर का सेंटर ऑफ मास उसके शरीर से बाहर क्रॉस बार के नीचे आ जाता है। आज हम विज्ञान के और भी अन्य सिद्धांतों को जानेंगे जिससे उससे अपने प्रदर्शन को और बेहतरीन करने में लाभ मिलता है। फॉस्बरी फ्लॉप को समझने के लिए हमें सेंटर ऑफ मास को समझने के साथ-साथ यह भी समझना होगा कि जितनी तेज़ी से हम ऊपर की ओर को कूदते हैं, यानी ऊपर की दिशा में शुरुआती गति और जितनी अधिकतम ऊंचाई तक हम पहुंच पाते हैं, इन दोनों का आपस में क्या संबंध है। चलिए एक मज़ेदार प्रयोग करते हैं। अपने साथी विनोद को हम कूदने के लिए कहते हैं। जब ये खड़े हैं तो इनकी ज़मीन से ऊंचाई 5.6 फीट है। अब देखते हैं कि कूदने पर ये कितना ऊपर गए। तो क्या इसके लिए हम यह देखेंगे कि इनका सिर किस ऊंचाई तक गया? नहीं, वास्तव में जब ये ज़मीन पर खड़े हैं तो इनका सेंटर ऑफ मास यहाँ इस ऊंचाई पर है और जब ये उछले तो इनका सेंटर ऑफ मास यहाँ पहुँच गया। इससे सेंटर ऑफ मास की स्थिति में इतना परिवर्तन आ गया, यानी कि इसे हम ज़मीन से नहीं बल्कि सेंटर ऑफ मास की प्रारंभिक और आखिरी स्थिति से नापेंगे। वैसे हम इसे सिर की या पैरों की प्रारंभिक स्थिति या अंतिम स्थिति से अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन उछलते समय सामान्यतः हम अपने पैरों को मोड़ लेते हैं, जिससे उछलते समय शरीर कितना विस्थापित हुआ इसका सटीक अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है। अब इस बॉल को देखिए, जब इस बॉल को ऊपर की ओर को फेंका जाता है तो इसमें एक प्रारंभिक गति होती है और इस गति के कारण जो इसमें ऊर्जा होती है उसे गतिज ऊर्जा कहते हैं। जितनी ज़्यादा इसकी प्रारंभिक गति होती है उतनी ही ज़्यादा इसमें गतिज ऊर्जा होती है और यह उतनी ही ज़्यादा ऊंचाई तक पहुंच पाती है। और इस अधिकतम ऊंचाई में एक क्षण के लिए रुक जाती है और यहाँ पर इसकी गतिज ऊर्जा तो शून्य है, लेकिन इस विशेष ऊंचाई या स्थिति के कारण इसमें जो ऊर्जा होती है वह इसकी स्थितिज ऊर्जा होती है। यानी कि इस स्थिति में इसकी पूरी की पूरी गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में बदल गई और जब यह नीचे आने लगती है तो इसकी गति फिर से बढ़ने लगती है और इसकी गतिज ऊर्जा भी बढ़ने लगती है और यह जब ज़मीन से टकराती है तो इसकी गति अधिकतम हो जाती है, यानी कि इसकी गतिज ऊर्जा भी अधिकतम हो जाती है और इस स्थिति में इसकी पूरी की पूरी स्थितिज ऊर्जा फिर से गतिज ऊर्जा में बदल गई।
अब इसे कुछ इस तरह समझते हैं। जब यह बॉल h ऊंचाई पर है तो इसकी इस ऊंचाई के कारण इसमें एक ऊर्जा होती है जो इसकी स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। और चूँकि इस स्थिति में इसकी गति शून्य है तो यहाँ पर इसकी गतिज ऊर्जा शून्य होती है। लेकिन जब इस बॉल को हम इस ऊंचाई से गिराते हैं तो इसकी गति धीरे धीरे बढ़ने लगती है और जब यह ज़मीन से टकरा जाती है तो उस समय इसकी गति अधिकतम हो जाती है, यानी कि इसकी अधिकतम गतिज ऊर्जा होती है। और इस स्थिति में इसकी सारी की सारी स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में बदल गई। और ऊर्जा संरक्षण का नियम भी यही है कि ऊर्जा को न तो बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, यह केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित की जा सकती है। अब हम कूदते समय खिलाड़ी की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को समझते हैं। अब मान लिया कि खिलाड़ी का भार m है और वह u गति से ऊपर की ओर को कूद रहा है। इस गति के कारण उसमें गतिज ऊर्जा होती है, यानी कि उसकी टेक ऑफ या ज़मीन को छोड़ते समय ऊर्जा हुई हाफ एम यू स्क्वायर। और जब खिलाड़ी अपनी अधिकतम संभव ऊंचाई h पर पहुंचता है तो उस समय यह गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और वह है एम जी एच। और यह गतिज ऊर्जा वस्तु की अधिकतम ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा के बराबर होगी, यानी कि हाफ एम यू स्क्वायर बराबर एम जी एच के, या यू स्क्वायर बराबर टू जी एच।
यानी कि हम कह सकते हैं कि किसी वस्तु की प्रारंभिक गति उसकी अधिकतम ऊंचाई के वर्गमूल के सीधे आनुपातिक होती है। और हम इसे दूसरे शब्दों में कहें तो किसी वस्तु की अधिकतम ऊंचाई उसकी प्रारंभिक गति के वर्ग के सीधे अनुपात में होती है।
इस इक्वेशन से पता चलता है कि खिलाड़ी के टेक ऑफ के समय उसकी गति यह निर्धारित करती है कि वह अधिकतम कितनी ऊंचाई तक कूद पाएगा। और यहाँ पर h वह ऊंचाई है जहाँ पर खिलाड़ी का सेंटर ऑफ मास पहुँचता है। ध्यान दें, यहाँ पर h खिलाड़ी के शरीर की नहीं, उसके सेंटर ऑफ मास की ऊंचाई है। जैसा कि हमने फॉस्बरी फ्लॉप में देखा था कि खिलाड़ी अपनी पीठ को बार के ऊपर से ले जाकर अपने शरीर को बार के चारों ओर अर्धवृत्ताकार कर लेते हैं और ऐसा करने से उनके शरीर का सेंटर ऑफ मास शरीर से बाहर बार के नीचे ही रहता है। इस तरह अपने शरीर को अर्धवृत्ताकार करके खिलाड़ी अपने सेंटर ऑफ मास को न्यूनतम ऊंचाई पर कर पाते हैं और कम ऊर्जा या कम प्रयास करके ज़्यादा ऊंचाई तक कूद पाते हैं। और जितनी ज़्यादा वर्टिकल वेलोसिटी या ऊपर की ओर को कूदने की गति होती है, खिलाड़ी का सेंटर ऑफ मास उतनी ही ऊंचाई पर पहुंच पाता है और वह उतने ही ऊंचे बार को पार कर पाता है।
अब हम High Jump की अन्य तकनीकों में देखते हैं कि बार को पार करते समय खिलाड़ी का सेंटर ऑफ मास कहाँ स्थित होता है। चूँकि कैंची यानी सीजर्स तकनीक में खिलाड़ी बार को एक सिटिंग पोजीशन या बैठने की स्थिति में पार करते हैं और पैरों से ही ज़मीन पर उतरते हैं, तो इसका सेंटर ऑफ मास इसके शरीर के भीतर बार के ऊपर ही यहाँ कहीं पर होता है। अब स्ट्रेडल तकनीक देखें तो इसमें खिलाड़ी अपने पैरों को फैलाकर अपना चेहरा नीचे करके बार को क्रॉस करता है, लेकिन ध्यान दें तो यहाँ पर भी पूरा शरीर बार के ऊपर ही है, जिससे इसका सेंटर ऑफ मास बार के ऊपर ही रहता है। और वेस्टर्न रोल में भी खिलाड़ी का सीजी बार के ऊपर ही रहता है। यानी कि केवल फॉस्बरी फ्लॉप में ही सेंटर ऑफ मास शरीर के बाहर बार से काफ़ी नीचे यहाँ कहीं पर होता है। इसका फ़ायदा यह होता है कि किसी दी हुई ऊर्जा में खिलाड़ी ज़्यादा ऊंचे बार को पार कर पाता है। यानी कि अगर कुछ खिलाड़ी हैं जो कि बराबर ऊर्जा लगा सकते हैं और समान वर्टिकल वेलोसिटी से ऊपर की ओर को कूद सकते हैं, तो पहली तकनीकों से कूदने वाले फॉस्बरी फ्लॉप से कूदने वालों की तुलना में कम ऊंचाई तक कूद पाते हैं। दोनों ही केस में सेंटर ऑफ मास समान ऊंचाई पर है, लेकिन चूंकि पहले केस में सेंटर ऑफ मास शरीर के अंदर ही है तो शरीर को कम ऊंचाई तक उठा पाएंगे, लेकिन दूसरे केस में यानी कि फॉस्बरी फ्लॉप में शरीर को ज़्यादा ऊंचाई तक उठा पाएंगे क्योंकि सेंटर ऑफ मास बार के नीचे से ही गुजर गया। इसीलिए थोड़ा ज़्यादा प्रयास करने पर फॉस्बरी फ्लॉप वाला खिलाड़ी ज़्यादा ऊंचे बार को पार कर लेगा, क्योंकि हर बार उसका सेंटर ऑफ मास बार के नीचे ही रहता है। और इसीलिए अब इस तकनीक का सारे प्रोफेशनल खिलाड़ी उपयोग करते हैं। तो अभी तक हमने देखा कि फॉस्बरी फ्लॉप में किस तरह खिलाड़ी अपने सेंटर ऑफ मास या सेंटर ऑफ ग्रेविटी को बार से नीचे रख पाते हैं और इससे उन्हें कूदने में क्या फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा ऊंची कूद के लिए खिलाड़ी पहले कुछ कदम सीधा दौड़कर घुमावदार रास्ते में घूमते हुए बार के पास पहुंचते हैं। इस स्थिति में बार की ओर उनकी पीठ होती है और फिर इस रास्ते को छोड़कर एक पैर से ज़मीन को धक्का देते हुए बार के ऊपर से कूद जाते हैं और सीधा बाहर लैंडिंग एरिया की ओर चले जाते हैं। यानी कि घुमावदार रास्ते को छोड़ते समय उस स्थिति में जो खिलाड़ी की दिशा है उसी दिशा में सीधे चले जाते हैं। और यहाँ टेक ऑफ के समय खिलाड़ी को केवल ऊंचा कूदने में फोकस करना पड़ता है, न कि क्रॉस बार के ऊपर से जाने में। और इसको हम न्यूटन के पहले नियम से समझते हैं कि यदि कोई वस्तु किसी दिशा में जा रही है तो उसी दिशा में चलती रहेगी जब तक कि इस पर कोई बाहरी बल न लगे।
जैसे कि यह धागे से बंधा हुआ पत्थर, जब हम इसे इस तरह घुमाकर छोड़ते हैं तो यह जिस बिंदु में छोड़ा जाता है उसी बिंदु से गुजरने वाली सीधी रेखा की दिशा में चला जाता है। इस फुव्वारे को देखिए, यह पानी को कैसे बाहर की ओर को फेंक रहा है। जब हम इसे पानी में रखकर इस तरह गोल गोल घुमाते हैं तो पानी की बूंदें बाहर इस तरह चारों ओर बिखर जाती हैं। ये बूंदें जिस बिंदु में यह घुमावदार रास्ता छोड़ती हैं, उस बिंदु से गुजरने वाली सीधी रेखा की दिशा में चली जाती हैं। तो चलिए इस फुव्वारे को बना लेते हैं। इसके लिए हमें रबर का टुकड़ा, स्ट्रॉ, कैंची, ग्लू और स्टिक चाहिए। सबसे पहले कैंची से स्ट्रॉ के दो टुकड़े काट लें। उसके बाद ग्लू से दोनों टुकड़ों को इस रबर के टुकड़े में इस तरह चिपका दें और इसमें डंडी लगा दें। तो यह फुव्वारा बनके तैयार है।
अब देख लेते हैं कि यह फुव्वारा कैसे काम कर रहा है। जब किसी भी चीज़ को गोल घुमाते हैं तो वह बाहर जाने की कोशिश करती है। पानी में इसे इस तरह गोल घुमाने पर इसमें पानी नीचे से ऊपर की ओर चढ़ जाता है और बाहर निकल जाता है।
तो आज के वीडियो में हमने ऊँची कूद यानी High Jump के विज्ञान को समझा और डिक फॉस्बरी जैसे कुछ High Jump के चैंपियंस के बारे में जाना। लेकिन हमारे आसपास प्राकृतिक जगत में कई ऐसे चैंपियंस मौजूद हैं, जैसे कि टिड्डा। इसके शरीर की कुछ हैरत अंगेज बनावट है जिसके कारण यह इतनी ऊँची छलांग लगा पाता है। इसके विज्ञान को आप अपनी आगे की कक्षाओं में समझेंगे। धन्यवाद।